aasteen ka design बनाने के लिए हमने आस्तीन की लंबाई साढ़े छः इंच ली है। अब हमें नीचे की साइड से तिरछी में ऐसे हमें डेढ़ इंच की लंबाई नापनी है और यहाँ पे टिक लगाना है। अब हमें ऐसे लाइन अप करना है। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट ज़रूर कीजिएगा। अब जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब हमें आस्तीन के कपड़े को बीच में से कट कर लेना है। अब हम आस्तीन के कपड़े को ओपन कर लेंगे। आस्तीन के कपड़े को ओपन करने के बाद अब इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए डेढ़ इंच चौड़ा एक उरेबी कटा हुआ कपड़ा लेंगे। इसे यहाँ पे ऐसे फोल्ड करके लगाएंगे। जिस शेप में फ्रेंड हमारे बाजू के डिज़ाइन की कटिंग हुई है बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को लगाते हुए हम इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से आपको अच्छे से कपड़े को लगाते हुए इसके ऊपर सिलाई चला लेना है ऐसे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब हमें कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है और जिस शेप में हमारे आस्तीन का कटिंग हुआ है बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजीली तैयार कर सकते हैं। सेम स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड जो हमारा दूसरा आस्तीन का टुकड़ा है उसे भी हम तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड सेम स्टेप को फॉलो करते हुए हमने दोनों साइड के आस्तीन के कपड़े की सिलाई कर ली है। अब हमें चौकोर शेप में फ्रेंड ऐसा दो कलर का कपड़ा लेना है और कपड़े की लंबाई और चौड़ाई दोनों चार इंच है। अब हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। एक के ऊपर एक फ्रेंड कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए हमें लगाना है और इसके ऊपर हमें सिलाई चला लेना है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड अब हमें आस्तीन के कपड़े में डिजाइन को ज्वाइंट करना है। तो हम आस्तीन के कपड़े में डिजाइन को ऐसे ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पे हम डिजाइन को सीधा कर लेते हैं और आस्तीन के कपड़े को यहाँ पे फ्रेंड दोनों साइड के आस्तीन के कपड़े को लगाकर ऐसे हम पहले नाप लेंगे। डिजाइन बीच में आना चाहिए। अब एक साइड का आस्तीन का कपड़ा है जो उसे हम साइड में रख लेंगे। इसे अब हम साइड में रख लेते हैं। अब जिस शेप में फ्रेंड हमने आस्तीन के कपड़े को डिजाइन के ऊपर लगाया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेना है।
अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब हमें दूसरे साइड में आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट करना है, तो यहाँ पे हम दूसरे साइड में आस्तीन के कपड़े को लगाएंगे और इसे ज्वाइंट कर लेंगे। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही ईजिली तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। हमें धागे को अच्छे से ऊपर के साइड में जो हमारा धागा निकला हुआ है उसे अच्छे से कट कर लेते हैं। अब हम आस्तीन के कपड़े को उल्टा करेंगे और पीछे के साइड में फ्रेंड जो हमारा एक्स्ट्रा डिजाइन का कपड़ा है उसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड, इसी के साथ हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट हो चला है। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।